हेलो डियर स्टुडेंट आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है आज हम पढ़ने वाले हैं रीट एसेस में यूनिट फोर का टोपिक मौलिक अधिकार जो कि एक इंपोर्टेंट टोपिक के सभी एकजाम में इसमें से क्यूशन आते हैं तो आईए अपन स्टार्ट करते हैं आज का टोपिक मौलिक अधिकार अगर आपको वीडियो बात में पसंद आए तो इसे लाइक जरूर कीजेगा आईए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अपन देखते हैं कि मौलिक अधिकार होते क्या हैं तो जीवन के सरवागिन विकास के लिए आपरिहारी रूप से आवश अनुचेद में हैं और कौन से भाग में हैं तो याद रखेगा मौलिक अधिकार जो हैं वो अब मारे स्विदान के भाग तीन में हैं तदा कौन से अनुचेद में हैं तो अनुचेद 12 से लेकर अनुचेद 35 तक मौलिक अधिकारों का उलेग किया गया हैं सबसे स्टार्टि में कितने मौलिक अधिकार हैं छे मौलिक अधिकार हैं वर्तमान में जो संपत्ति का अधिकार हैं ये एक वीधिक या कानूनी अधिकार हैं जो कि अनुचे 300 कैमे वर्णी थें याद रखना मुलत हैं मौलिक अधिकार की संक्या साथ थी लेकिन 1978 के द्वारा चोमारिस्वे सिविदान संसोदन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को समाप्त करके उसे वीदिक या कानूनिय अधिकार बना दिया गया है जिसके कारण वर्तमान में मोलिक अधिकारों के संक्या कितनी है छे हैं और जो ये संपत्ति का अधिकार हैं ये वर्तमान में एक विधिक या कानूनी अधिकार हैं जो अनुछे 300 कैमे वढ़नी थें फिर इसके बाद आता है सविधान सबा ने किसके अधिक्सता में एक परामर्ज समीती का गठन किया था तो सविधान सबा ने सरदार पटेल की अधिक्सता में एक परामर्ज समीती का गठन किया था और बाद में जेबी करपलानी की अधिक्सता में मूल अधिकारों पर एक कि आदार पर ही सुविधान में मौलिक अधिकारों को सामील किया गया था पिर आईए अपना आगे देखते हैं कि अनुचेद 12 और 13 में क्या है propor बार एक खरी और 13 में तो लिक प्रकार ओंहीडों के सामानिय रूप रेका वर्णित हैं कि वा किस प्रकार होंगे उनका 27-28 ये मौलिक अधिकार जो हैं ये विदीश्यों को भी प्राप्त हैं अब अपन देखते हैं परमुक मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं इसकी सोटरिक आप याद रखना मौलिक अधिकारों को याद करने की समता को स्वतंतरता प्राप्त हुई सोशन से धरम संस्कृति और स् बुदा से 18 तक, स्वतंतरता का अधिकार अनुचेद 19 से 22 तक, सोषण के विरुद अधिकार अनुचेद 23 से 24 तक, धरम का अधिकार मतलब धार्मिक स्वतंतरता का अधिकार अनुचेद 25 से 28 तक, फिर इसके बाद आएगा संस्कृति और शिक्षय का अधिकार 29 से 30 तक, और स् सोट्र याद रखेना समता को सवतंतर्टा प्राप्थ हुई शोषनचे धर्म संस्कृति और सवेदानिक उपचार द्वारा तो समता का अधिकार कौन से अनुचायत में वनित हैं समता का अधिकार स्वतंतर्टा का अधिकार 19-22 सोषन के विरुद्ध है अधिकार 23-24 सविधान की आत्म काहता तो आइए एपन डीटेल में अब इसको स्टार्ट करते हैं समता का धिकार का उल्लिएक सविधान के कौन से अनुचेद में हैं अनुचेद 14 से 18 में अनुचेद 14 में क्या वढ़नी थें? समानता और कानून के समान सनरक्षन की वेवस्ता अर्था जो कानून है वो सभी की लिए एक समान है तो अनुचेद 14 में क्या है? समानता और कानून के समान सनरक्षन की वेवस्ता फिर अनुचेद 15 में हैं दैर्म जाती, मूलवंस, लिंग या जनम स्थान के आधार पर किसी से बेदवाव नहीं होगा ये कौन से अनुचेद में वणने थे अनुचेद 15 में समता के अधिकार के अंतरगर फिर अनुचेद 16 में हैं लोक नियोजन में अवसर की समानता परदान की जाएगी सभी को नोकरी में समान अवसर दिया जाएगा तो लोक नियोजन में अवसर की समानता है अनुचेद 16 में अनुचेद सत्रा में ऐस प्रिश्यता और चुवाचूत का अंत हैं तो चुवाचूत का खत्रा अनुचेद सत्रा याद रखना अनुचेद सत्रा में क्या है चुवाचूत और ऐस प्रिश्यता का अंत तो चुवाचूत का खत्रा अनुचेद सत्रा फिर आता है अनुचेद अठारा में क्या हैं तो अनुचेद अठारा में हैं उपादियों का अंत सरकार द्वारा सिर्फ सेना या विद्या सम्मंदी सम्मान ही दिया जाएगा विद्येशों से उपादी लेने से पहले राष्टपती की स्विकृती आउशक होती हैं तो यह हो गया समता का अधिकार 14- अठारा के बीच जो भारत रत्न पदम पुरुषकार आजी सभी पुरुषकार जो हैं यह अनुचेद अठारा के तैत ही दिये जाते हैं तो यह हो गया स्वतन 14 समता का अधिकार 14-18 तक 14 समता और समानता और कानुन के समान संरक्षन की वेवस्ता कानुन सभी के लिए एक सम समान होगा अनुचेद 14 में अनुचेद 15 में है दरम जाती मोलवन्स लिंग या जनमस्तान के अधर पर किसे से कोई भेदवावनी होगा नौकरी में सभी को समान आउसर मिलेगा लोक नियोजन में आउसर की समानता चुवा चूत का खत्रा अनुचेद 17 और उपादियों का अंत अनुचेद 18 बारत तरत ने पदंपूरुषकार आधि सभी पूरुषकार किसके तहट दिया जाते हैं अनुचेद 18 के तहट दिये जाते हैं अब अगला आता है स्वतंतरता का अधिकार अनुचेद 19 से लेकर 22 तक तो सबसे पहला अनुचेत आता है अनुचेत 19 इसके तहर कितने प्रकार की स्वतंतरता सुनिशित की गई है तो अनुचेत 19 के द्वारा व्यक्तियों के लिए 6 स्वतंतरतां सुनिशित की गई है 19 A में क्या आएगा विचार अभिवक्ति या प्रेश की स्वतंतरता है 19 A में फिर इसके बाद 19 B में है निसस्त्र सम्मेलन करने की स्वतंतरता फिर 19 C में है संग बनाने की स्वतंतरता सत्यानमे संसोदन 2011 द्वारा अनुचेत 19 C में संग के बाद या कोपरेटिव सोसाइटी सब्द जोड़े गए हैं याद रखेगा सत्यानमे संसोदन 2011 द्वारा संग के बाद क्या सब्द जोड़े गए हैं संग या कोपरेटिव सोसाइटी फिर इसके बाद आता है 19D में क्या है भारत में कहीं भी सर्वत्र ब्रमन की स्वतंतरता है फिर इसके बाद आता है 19E भारत में कहीं भी बसने या रहने की स्वतंतरता ये है 19E में फिर इसके बाद आता है 19 F में रोजगार या व्यापार करने की स्वतंतरता इसका उलेखे 19 F में तो 19 में कितने प्रकार के स्वतंतरता ये प्रदान की गई है। इसके बाद आता है अनुचेद 20, 20 के अंदर उलेख है, अपरादों की विरुद्ध, दो सीधी के सम्मंद में संरक्षन, इसमें दो भाग है, 20A और 20B, 20A में तो आता है कारियोतर वीदियो से संरक्षन, जिसके तहट ये कहा गया है, कि पूरु में किये गए कारी के लिए दं दंड नहीं दिया जा सकता, बले ही वो कारी जो है बाद में अपराद गोशित कर दिया गया हो, तो उसके लिए दंड नहीं दिया जा सकता, 20B में हैं दोहरे दंड से संरक्षन, अर्थात एक अपराद के लिए एक ही बार दंड मिलेगा, फिर आता है तीसरा भाग इसका 20C, आत्म अभी संसं से संरक्षन, अर्थात केसी भी वेक्ति को अपने विरुद गवाही देने के लिए बाद नहीं किया जाएगा, तो यह है अनुचेत 20 में 3 भाग, 20A, 20B और 20C, फिर इसके बाद आता है अनुचेत 21, जो है पराण और देहिक स्वतंतरता से सम्मंदित, यह कब जोड़ा गया था, 86 वे स्विदान संसोधन 2002 के द्वारा जोड़ा गया है अनुचेत 21 के, और यह लागू कब से हुआ है, 1 अपरेल 2010 से लागू हुआ है शिक्षा का अधिकार, जिसके तहट राज्जी को 6 से 14 साल तक के सभी बच्चों को निशूल को और अनिवारे शिक्षा उपलब्द करानी होगी, फिर आता है अनुचेत 22 जिसके तहट गिरपतारी के विरुद्ध अधिकार दिये गए हैं कि किसी भी वेक्ति को बिना कारण बताए गिरपतार नहीं किया जा सकता, किसी बंदी वेक्ति को 24 गंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेस अनुचे 23 में वर्णित है, मानव दूर व्यापार और बेगारी का निशेर, इस होट में याद रखे 23 में क्या है, 23 रुपे में बेगारी, अनुचे 24 में आता है, 14 वर्ष से कम आयूई के बच्चों को कार खानों या अन्य जोखिम वाले कारियों में नहीं लगा जा सकता, अर्थात बाल सरम पर रोक लगाईगी है, अनुचे 24 के तहट, तो याद रखे 24 रुपे में बाल मजदूरी, सोशन के विरुद अधिकार में कौन से अनुचे दें, 23 और 24, तो 23 में तो आएगा 23 रुपे में बेगारी, 24 रुपे में बाल मजदूरी, फिर इसके बाद आता है, चोथा अधिकार, धार्मिक स्वतंतरता का अधिकार, जो की 25 से 28 तक है, अनुचे 25 से 28 तक, अनुचे 25 में आएगा, सभी विक्तियों को किसी भी धर्म को मानने, अन्तह करन की स्वतंतरता, धर्म में विश्वास करने और परचार करने का अधिकार है, ये अनुचे 25 में फिर इसके बाद आता है अनुचेद 26 जिसके अंतरगत धार्मिक कार्यों के परबंद करने की स्वतंतरता का अधिकार सभी को दिया गया है कि दर्म के नाम पर किशी विक्ति को कर या टेक्स देने के लिए बाद्य नहीं किया जा सकता अनुचेद 27 में फिर अनुचेद 28 में है सरकार द्वारा संचाली शिक्षन संस्ताओं में दार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी ये किसमें उलेक हैं? अनुचेद 28 में उलेक किया गया है फिर इसके बाद आता है संस्कृति और शिक्षा का अधिकार ये हैं अनुचेद 29 से 30 के दर्मियान अनुचेद 29 में आएगा भारत की किसी भी भाग में रहने वाले नागरिकों के किसी भी वर्ग या समू को जिसकी अपनी भासा, लीपी या संस्कृति हो उन्हें उसकी रक्षा करने का अधिकार है किसी भी नागरिक को राजजिद्वारा या उसकी सायता से चलने वाले शिक्षण संस्तान में जाती धर्म, वंस या भासा तथा इन में से किसी भी आधार पर प्रवेश देने से इनकार नहीं क्या जा सकता इसका किस में उलेख है, अनुचेद 39 में फिर इसके बाद आता है, अनुचेद 30 में कि सभी अलपसंख्यकों को अपनी इच्छा के अनुसार, शिक्षण संस्ताओं की स्तापना और उनका परबंद करने का अधिकार हैं, ये इसमें उड़ने थे अनुचेद 30 में फिर इसके बाद आता है, सुवेदानिक उप्चारों का अधिकार अनुचेद 32 से 33 अनुचेद 32 में कहा गया है, कि मौलिक अधिकारों को हननन होने पर उन्हें पुने लागू करने के लिए सरवचे नियाले कुछ आदेश जारी कर सकता है मौलिक अधिकारों को पुने लागू करने की सकती किसके पास है तो याद रखना important question exam में आया हुआ है, कि मौलिक अधिकारों को पुने लागू करने की सकती Supreme Court और High Court दोनों को प्राप्त है अनुचेत 32 द्वारा अधिकारों को पुने लागू करवाने की लिए सरवचे नियाले 5 प्रकार के आदेश जारी करता है याद रखना जबकि High Court कौनचे अनुचेत के तयाद जारी करता है आदेश 226 के तयाद याद रखना सरवचे नियाले की सनुचेत द्वारा अधिकारों को पुने लागू करवाने के लिए 5 प्रकार के आदेश जारी करता है तो 32 द्वारा और High Court 226 के तयाद 5 प्रकार के आदेश जारी करता है पांच प्रकार के आदेश कौन कौन से हैं सबसे पहले आता है बंदी प्रतेक्षी करण इसमें क्या आता है बंदी को प्रतेक्ष रूप से पेस किया जाता है अवेद रूप से बंदी बनाए गए विक्ति को नियाले के सामने पेस करवाने के लिए जारी आदेश होता है उसे कहते हैं बंदी प्रत्यक्षिकरण फिर आता है परमादेश किसी सारवजिनिक अधिकारी को करतवे पालन के लिए जो आदेश दिया जाता है वो कहलाता है परमादेश फिर इसके बाद आता है उत्प्रेशन उत्प्रेशन क्या होता है मामले को आग प्रतिशेद कहते हैं। फिर आता है अधिकार प्रच्छा। अगर आपातकार लग जाए तो आपातकार के दुरान मौलिक अधिकारों पर क्या प्रबाहो पड़ेगा। फिर अनुचेद 369 में वनित हैं। अब तक मौल अधिकार निलंबित रहेंगे। अब आप देखिए मौलिक अधिकारों के संबन्द में सरोच नहले द्वारा समय समय पर कौन-कौन से निर्ने दिये गए। सबसे पहले आया था गोलकनात बनाम पंजाब राज्य वाद 1967 में जिसमें सुप्रीम कोट द्वारा निर्ने दिया गया था कि संसद जो है मौल अधिकारों में संसोदन नहीं कर सकती। फिर आया था केशवनन्द बनाम केरल राज जिवाद जिसमें निरने दिया गया था कि संसद को मूल अधिकारों में संसोदन का अधिकार हैं लेकिन संसद इसके मूल डाचे को नहीं बदल सकती। फिर आया था मिनरवा मिल्स बनाम बारत संग 1980 में इसमें नयाले द्वारा मूल अधिकारों की सरवत्चिस्तिति निर्दारित की गई थी यह आपका टोपिक हो गया कंप्लीट मौलिक अधिकार अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजेगा सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजेगा मिलते हैं अगले वीडियो में ने टोपिक के साथ जय हिन जय भारत